आज करने जा रहे हैं electric geyser repair हमारा। तो इसमें हमने क्या करना है, इसका जो असेंबली है पूरा का पूरा आज हम वो चेंज करेंगे। ये देखिए, ये इसका असेंबली है। इसका जो असेंबली है बिल्कुल गल चुका है, ख़राब हो चुका और यहाँ से स्क्रू भी टूट चुके हैं, जिसके कारण अब हम इसमें नया असेंबली डालेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इसके साइड वाले सभी के सभी स्क्रू हम खोल लेते हैं। इसके सारे स्क्रू हम खोल लेंगे। उससे पहले पहले हम बीच वाले स्क्रू खोल लेंगे, उसके बाद इसके साइड पे जो स्क्रू लगे हैं वो खोल लेंगे। लगभग हमारे सारे के सारे स्क्रू खुल चुके हैं। अब हम इसका जो कवर है वो उतार लेंगे। तो इसको जो काफ़ी टाइट होता है तो थोड़ा पेचकस की सहायता से आप उतार सकते हैं। तो अब इसकी जो असेंबली है वो हीट के कारण इसके बीच में जो रबड़ लगा होता है ताकि जो पानी लीक ना करे, वो एकदम चिपक गया है दोनों तरफ। तो उसको हम जहाँ तो हथौड़ी की सहायता से थोड़ा थोड़ा ऐसे हिलाकर इसको चोट देकर निकाल सकते हैं, नहीं तो हम पेचकस की सहायता से जहाँ शैनी की सहायता से ऐसे लगाकर उनको थोड़ा सा अगर एक बार भी उनमें स्पेस आ गया तो ये आसानी से खुल जाएगा, खोल सकते हैं। तो ये हमारा खुल गया है। असेंबली को हम बाहर निकाल लेंगे और ये देखिए बिल्कुल ख़राब हो चुका है। ये असेंबली बिल्कुल गल चुका है, ऊपर के इसके स्क्रू भी गल चुके हैं। अब देखिए इस पर हम रेगमार लगा रहे हैं ताकि जो इस पर जो हमारी रबड़ का टुकड़े लगे हुए थे वो इस पर थोड़े रह गए थे वो रिमूव हो जाएं। और ये बिल्कुल इसको साफ़ करने के बाद इसको अंदर से हम इसमें से गंदगी भी निकाल देंगे। तो इसमें से ऐसे हमने सारी की सारी गंदगी निकाल दी है।
तो ये सारी गंदगी निकालने के बाद इसको हम अच्छे से पानी से साफ़ कर लेंगे और साफ़ करने के बाद हम इसमें इसको रखेंगे दोबारा और इस पर नई असेंबली हमारी लगा देंगे। यहाँ पर आप ट्यूब भी लगा सकते हैं। पेस्ट होता है जो हम जब हम वॉशिंग मशीन में सील डालते हैं तब पेस्ट लगाते हैं, वो भी लगा सकते हैं। अगर नहीं भी लगाएंगे तो भी कोई बात नहीं, ये ऐसे भी चल जाएगा। तो आपने सिंपली यहाँ पर इसके स्क्रू लगा देने हैं, सारे के सारे स्क्रू अच्छे से टाइट कर देने हैं और उसके बाद इसमें हम रगा राड जो है, जो हमारा राड है वो लगा देंगे। एक, एक बात का ध्यान आपने और रखना है कि ये सारे स्क्रू जब आप टाइट कर रहे हो तो इसको एक साइड का आपने ज़्यादा टाइट नहीं करना है, धीरे धीरे से सभी बराबर बराबर हमने इसको सभी स्क्रू इसके टाइट करने हैं। तो ये सभी अच्छे से टाइट हो गए। अब हम इसमें हमारा हीटिंग एलिमेंट रॉड जो है वो डाल देंगे और इसके भी स्क्रू टाइट कर देंगे।
अब हम इसमें थर्मोस्टेट लगा देंगे। तो थर्मोस्टेट का जो एक वायर है वो हमारे हीटिंग एलिमेंट के साथ लगेगा, दूसरा वायर जो फेस आ रहा है हमारा मेन से वो इसमें लग जाएगा थर्मोस्टेट में, और एक जो वायर है वो सीधा हमारा जो न्यूट्रल है वो हमारा हीटिंग एलिमेंट के साथ लग जाएगा। ठीक है, इसमें हमने इंडिकेटर नहीं लगाए हैं क्योंकि ये ओपन में लगा था, इसमें ऑप्शन नहीं गल गया था वो नीचे वाला प्लेट इसका, इसलिए हमने इसमें इंडिकेटर्स नहीं लगाए हैं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। किसी भी चीज़ को अगर रिपेयर करना सीखना है तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारा चैनल चेक कीजिए।